जय माता दी मित्रों, मेरा नाम pandit prakash joshi, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel astro आज में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं vrishchik rashi के अप्रैल के मंथली राशिफल की। कैसी होगी vrishchik rashi की धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की स्थिति, दाम्पत्य जीवन की स्थिति। हालांकि vrishchik rashi वाले कर्म प्रधान होते हैं, भाग्य को कम मानते हैं, फिर भी भाग्य का एक रोल होता है। भाग्य क्या होता है मैं संक्षिप्त में बता देता हूं। जो आकर्मणीय कर्म है वही भाग्य होता है vrishchik rashi वालों। जो ऐसी चीजों का रिजल्ट, ऐसी चीजों का आपका रिजल्ट मिलता है जिसका, जिसकी मेहनत आपने नहीं की होती, या तो आपके माता पिता ने की होती है या किसी और ने की होती है, और समय के आशीर्वाद के, जब समय का आपको आशीर्वाद मिलता है तो वो उसका रिजल्ट आपको मिल जाता है। बहुत सारी स्थितियां हैं, आपने देखी ही होंगी, तो उसको हम भाग्य कहते हैं। अब बात कर लेते हैं कि vrishchik rashi का अप्रैल का महीना कैसे जाने वाला है। तो देखा जाए तो पहले हम स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो स्वास्थ्य देखा जाए दो भागों में बट रहा है vrishchik rashi वालों। एक तारीख से सत्रह अप्रैल तक देखा जाए स्वास्थ्य आपका नॉर्मल है, अच्छी दिनचर्या रहेगी, भागादौड़ी जीवन में रहेगी, काम को बढ़ाने का प्रयास रहेगा, जबरदस्त मार्केटिंग करने वाले हैं, तो कुल मिलाकर सत्रह अप्रैल तक अच्छा ही है। अठारह अप्रैल से और तीस अप्रैल, ये जो तेरह दिन है, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, क्योंकि फिसलने से आपको चोट लग सकती है, गुस्सा अधिक आएगा, वाद विवाद होगा, थाने पुलिस के चक्कर आपको इन तेरह दिनों में काटने पड़ सकते हैं। ये योग है और बिल्कुल परमानेंट और बिल्कुल सटीक भविष्यवाणी कुंडली से की जाती है। ये जो है जनरल प्रिडिक्शन है। अब धन की स्थिति की बात करें तो धन की स्थिति अप्रैल के महीने में धन और पंचम का महत्वपूर्ण योग बन रहा है, यानी धन और पंचम भाव का जब संबंध बनता है तो बहुत अच्छा संबंध होता है। तो, तो देखा जाए तो तीन जगह से धन संबंधी, ये देखो तीन जगह से धन संबंधी बड़ी सूचनाएं आपको प्राप्त हो सकती है। पहला सरकारी, या तो सरकारी कोई रुका हुआ फंसा हुआ काम, रुका हुआ धन आपको मिल सकता है अप्रैल में, या फिर लकी ड्रॉ, सरकार की योजना में अगर आप लकी ड्रॉ भरते हैं तो उसमें आपको लाभ मिल सकता है, याद रखिएगा। दूसरी जगह देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट, जो आपने इन्वेस्टमेंट की SIP fund, mutual fund, share के अंदर, उसमें आपको फायदा मिलेगा, याद रखिएगा। साथ ही साथ धन कमाने का कोई जान पहचान से आपको मौका मिलेगा। साथ ही साथ जो आपकी बड़ी संतान है, अठारह प्लस संतान है, उसके करियर में उनकी धन वृद्धि के योग बनते हैं या उसको अच्छा पैकेज मिल जाएगा। तो तीन, कुल मिला के तीन बड़ी शुभ धन संबंधी शुभ सूचना आपको अप्रैल में मिल सकती है। अब कितने लोगों को मिली कमेंट करके आप जरूर बताइएगा, जल्दीबाजी मत कीजिएगा क्योंकि राशिफल पहले अपलोड किया जाता है तो जल्दीबाजी मत कीजिएगा। कुछ लोग लिख देते हैं हमारा तो नहीं होगा, हमारा तो नहीं हुआ, तो अभी तो मार्च चल रहा है। कुछ लोग क्या करते हैं मित्रों कि जनवरी का राशिफल पढ़ लेते हैं और उसके बाद कहते हैं कि इस महीने मेरा कुछ घटित ही नहीं हो रहा। पहले ये तो देख लो थंबनेल में जनवरी का राशिफल आप पढ़ रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, आप बात कर लेते हैं परिवार भाव के बारे में। परिवार भाव में देखा जाए तो चतुर्थ में शनि बैठे हैं, केंद्र त्रिकोण के अंदर शनि, त्रिकोण के अंदर तो शनि अच्छे होते हैं, लेकिन केंद्र में खासकर फोर्थ हाउस जहां पे चंद्रमा सुख का कारक होता है, तो यहां पर शनि का आना बहुत अच्छा नहीं होता। माता को पूरा अप्रैल के महीने में स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां रह सकती है, याद रखिएगा। अब स्वास्थ्य के स्वास्थ्य की हमने बात करी माता के, आप संतान के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखा जाए तो पंचम भाव में अप्रैल में सूर्य और गुरु दो ग्रह विराजमान है, तो कुल मिलाकर देखा जाए तो छोटी बड़ी संतान के काम में सफलता मिलेगी, चाहे आपकी संतान लिटिल है चाहे बिग है, यानी 18 प्लस है या एक साल की है, तो उसके उनके लिए जो भी आप मेहनत करेंगे उस काम में आपको सफलता मिल जाएगी। फंसा हुआ काम छोटी बड़ी संतान का अप्रैल में होता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ छोटी बड़ी संतान का या तो हिल स्टेशन घूमने जाने का योग बनता है या स्थान परिवर्तन के योग बनते हैं। साथ ही साथ अब आप कहोगे छोटी एक साल का बच्चा है उसका कैसे स्थान परिवर्तन होगा, तो स्थान परिवर्तन जब आपका स्थान परिवर्तन होगा तो बच्चे का भी होगा। थोड़ा कॉमन सेंस आप रखो, ऐसे ऐसे कमेंट करते हो उसके क्या जवाब दूं मैं। साथ ही साथ आ, पद धन में बड़ी संतान के वृद्धि होगी, बड़ी संतान को मेडल अवार्ड मिल सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो संतान के लिए अप्रैल का महीना बड़ा लाभदायक रहने वाला है। अब बात करते हैं विद्यार्थियों की। तो विद्यार्थियों के लिए ये जो पूरा महीना है एक तारीख से लेकर 30 अप्रैल तक कोई ना कोई सरकारी रुका हुआ काम, कहीं सरकारी इंस्टीट्यूशन में आपने कोई ट्राई किया होगा तो उससे कुछ ना कुछ जवाब आपको आने वाला है। नदी पहाड़ों की यात्रा के योग बनते हैं, काम में सफलता मिलेगी, धन लाभ आपको अच्छा मिलेगा। तो कुल मिला के विद्यार्थियों के लिए अच्छा है। अब बात कर लेते हैं vrishchik rashi वाले, उनकी जो नौकरी करते हैं उनका महीना कैसा रहेगा। तो मैं उनको बता दूं, आपका महीना दो भागों में बढ़ जाता है। दो भागों में कैसे बढ़ जाता है, एक तारीख से लेकर और 6 अप्रैल तक देखा जाए शुक्र बुध और राहु तीनों की युति होने से देखा जाए तो बुरे काम से आपको दूर रहना है इन छह दिन, यानी 6 अप्रैल तक, नहीं तो आप फंस सकते हैं। किसी षड्यंत्र में कोई आपका कलीग आपको फंसा सकता है, इसलिए किसी भी एक्टिविटी में इन्वॉल्व मत होना, किसी की चुगली मत करना, खासकर उच्च अधिकारियों के बारे में बुरा मत बोलना, अपने कलीग के बारे में बुरा मत बोलना, क्योंकि कुछ षड्यंत्र आपके लिए चल रहा है कि आप कोई कमेंट करें और लड़ाई हो जाए। तो इसलिए याद रखिएगा 6 तारीख तक किसी के द्वारा लगाई गई आग में आप फंस सकते हैं, लड़ाई कर सकते हैं।
सात तारीख से लेकर देखा जाए और 30 अप्रैल तक देखा जाए तो मालव्य योग एक्टिव हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं काम संबंधी बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त होगी, नया प्रोजेक्ट मिल सकता है, नया नौकरी का ऑफर मिल सकता है या अच्छा काम आपको मिल सकता है, आपकी ऑफिस में बात सुन ली जा सकती है, बहुत सारी खुशखबरियां होती हैं। तो बहुत कोई ना कोई खुशखबरी आपको प्राप्त होगी। साथ ही साथ आपके स्थान परिवर्तन के योग बनते हैं, विदेश संबंधी यात्रा या लंबी दूरी की यात्रा के योग भी आपके देखा जाए तो अप्रैल से ही स्टार्ट होंगे। अप्रैल में कुछ ऐसा घटित होगा ऑफिस में कि लंबी विदेश से या तो ऑफर मिलेगा या विदेश में सिलेक्शन हो जाएगा या एक शहर से दूसरे शहर में आपका सिलेक्शन होगा। तो सात तारीख से तीस अप्रैल नौकरी वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन में पहले प्रेमी प्रेमिका लव कपल के बारे में बात करें तो एक तारीख से छह अप्रैल, ये याद रखिएगा लव कपल, ये जो छह दिन है वो आपके पार्टनर के हेल्थ के लिए, पार्टनर की मनोस्थिति के लिए अच्छे नहीं है। डिप्रेशन हो जाएगा और काम में परेशानी होगी। कोई व्यक्ति आपके पार्टनर को चिढ़ाएगा, परेशान करेगा और आपका पार्टनर बड़ा डिस्टर्ब भी रहेगा इन छह दिन। तो छह दिन तो आपके पार्टनर के लिए बहुत ही खराब है। फिर सात तारीख से लेकर सात अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल तक देखा जाए तो यहां स्थिति बदल जाती है, क्योंकि शुक्र का राशि परिवर्तन है। तो पार्टनर के साथ में शादी समारोह में जाने का योग बनता, काम स्थिति बदल जाएगी। जो शत्रु परेशान कर रहा था आ, उसको वो, वो परेशान करना छोड़ देगा। तो कुल मिला के सात तारीख के बाद प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलता है। पति पत्नी की बात करें तो एक तारीख से लेकर छह अप्रैल तक देखा जाए तो आपके पार्टनर को नेत्र की प्रॉब्लम, थायराइड की प्रॉब्लम, नींद की प्रॉब्लम, सरदर्द की प्रॉब्लम रह सकती है। यानी 6 अप्रैल तक पति पत्नी के पार्टनर भी परेशान रहेंगे। सात तारीख से 30 अप्रैल तक देखा जाए तो देवी स्थान के दर्शन या वैष्णो देवी या दुर्गा माता के तीर्थ स्थान के के दर्शन के योग बनते हैं। साथ ही साथ पार्टनर आपका अपनी फैमिली से रिलेटेड, अपने काम से रिलेटेड कोई ना कोई खुशखबरी देने वाला है अप्रैल के महीने में, खासकर सात अप्रैल के बाद। तो दाम्पत्य जीवन भी सात अप्रैल के बाद अच्छा है। अब बात करते हैं vrishchik rashi के व्यापारियों की कि उनका व्यापार कैसा चलेगा, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो मैं आपको एक खुशखबरी और एक बहुत बड़ी बात बता दूं कि कुंडली के अनुसार देखा जाए तो अप्रैल के महीने में हंस योग बन रहा है। हंस योग गुरु से बनता है। जब गुरु केंद्र त्रिकोण के अंदर होते हैं, गुरु शुभ स्थिति में होते हैं, सिर्फ केंद्र और त्रिकोण नहीं देखा जाता, ये एक पक्ष है। कुछ ज्योतिषी लिखते हैं केंद्र और त्रिकोण में तो है ही नहीं तो हंस योग नहीं है। तो आप और भी संहिताएं पढ़े, नारद संहिताएं पढ़े, भृगु संहिताएं पढ़े, आप पाराशरी क्यों फॉलो कर रहे हो? आप और भी किताबें पढ़ें। कभी वक्त मिलेगा मुझे तो मैं आपको पूरे के पूरे सभी फिलोसफरों की ज्योतिष सिद्धांत समझाऊंगा।
खैर अभी तो हम हंस योग के बारे में बात कर रहे हैं, तो हंस योग आपका बन रहा है तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो आपके संस्थान को कोई सम्मान मिल सकता है, कोई अवार्ड मिल सकता है। साथ ही साथ धन या काम संबंधी बड़ी डील आपकी हो सकती है, बड़ा धन लाभ आपको अप्रैल में होगा। साथ ही साथ देखा जाए तो आप अपने मैनेजमेंट में भी बड़ा परिवर्तन करने वाले हैं, शुभ परिवर्तन करने वाले हैं। तो कुल मिला के देखा जाए व्यापारियों के लिए अप्रैल का महीना देखा जाए तो बहुत कुछ परिवर्तनदायक रहेगा। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, जय माता दी।